Uttar Pradesh Rajarshi Tandon open university में आपका स्वागत है। मैं स्कूल ऑफ साइंसेस से Dr. Deepa Chaubey. आज मैं आपको UGZY 101 unit 2 respiratory system के बारे में बताऊंगी। बेसिकली आपने पढ़ा होगा कि रेस्पिरेशन क्या है। तो रेस्पिरेशन से पहले थोड़ा सा आप इस बारे में थोड़ी सी जानकारी ले लीजिए कि आ, हमारा शरीर जो होता है बहुत छोटी-छोटी, बहुत छोटी इकाइयों से मिलकर के बना होता है, जिसमें जान होती है वो होता है सेल, और बहुत सारे सेल मिलकर के टिश्यू बनाते हैं और बहुत से टिश्यू मिलकर के ऑर्गन बनाते हैं, ऑर्गन से ऑर्गन सिस्टम बनता है। इतना तो आपको पता होगा। तो ऑर्गन, ऑर्गन से क्या मतलब है यहाँ पे? ऑर्गन से मतलब है कि जैसे रेस्पिरेशंस, एक्सक्रीशंस और डाइजेशन, इसमें जो जो ऑर्गन्स, जो जो पार्ट्स, मतलब डाइजेशन से रिलेटेड जो पार्ट्स हैं, रेस्पिरेशन से रिलेटेड जो पार्ट्स हैं जिसकी आप स्टडी करते हो, वो आते हैं ऑर्गन से, और ऑर्गन सिस्टम में आ जाता है, जैसे कि सारे चीज़ें मिलकर के एक सिस्टम बनाती है। तो Respiratory System हो गया, डाइजेस्टिव सिस्टम, डाइजेशन से रिलेटेड जितने भी ऑर्गन आ गए डाइजेस्टिव सिस्टम से रिलेटेड हो गए। तो अब हम आते हैं टॉपिक पे सीधे। टॉपिक है आपका Respiratory System. तो रेस्पिरेशंस के बारे में अगर हम बात करें तो रेस्पिरेशंस क्या होते हैं कि रेस्पिरेशंस में हम क्या करते हैं, हवा में सांस लेते हैं, अंदर की तरफ हवा अंदर की तरफ जाती है और क्या एक्सपेल होता है, बाहर, बाहर की तरफ कार्बन डाइऑक्साइड बाहर की तरफ निकलती है। तो ऑक्सीजन जो हमारी बॉडी के अंदर जाती है, अब हवा में केवल ऑक्सीजन ही बॉडी के अंदर नहीं जाती है, हवा में क्या कौन-कौन सी गैसेस प्रेजेंट हैं। अब हवा में आपने देखा होगा कि तीन तरह की गैसेस प्रेजेंट होती हैं। अगर आपने देखा कि आ, इसमें नाइट्रोजन प्रेजेंट है, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड। नाइट्रोजन 78% होता है, ऑक्सीजन 21% प्रेजेंट है और कार्बन डाइऑक्साइड 0.03% प्रेजेंट होता है। तो अगर हम नाइट्रोजन की बात करें तो नाइट्रोजन हमारी बॉडी में डिसॉल्व नहीं होता, वो बॉडी से एज it is बाहर की तरफ निकल जाता है।
ऑक्सीजन की बात करें, अगर ऑक्सीजन देखें तो 21% ऑक्सीजन है। इसी तरह से कार्बन डाइऑक्साइड की बात करें तो बॉडी में कार्बन डाइऑक्साइड आती कितनी है, 0.03% कार्बन डाइऑक्साइड अंदर आती है और बॉडी से लगभग 4.6% कार्बन डाइऑक्साइड बॉडी से बाहर निकलती है। ठीक है, तो ये तीन चीज़ें नाइट्रोजन, ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड। नाइट्रोजन 78% है जो कि बॉडी में डिज़ोल्व नहीं होता है, जैसे वो बॉडी के अंदर आता है उसी तरह से बॉडी के बाहर निकलता है। ऑक्सीजन 21% होता है एटमॉस्फेरिक, एटमॉस्फेयर में, जिसमें कि 4% यूज़ होता है और 17% बॉडी के बाहर जाता है। कार्बन डाइऑक्साइड 0.03% है और बॉडी से बाहर कितना जाता है, 4.6। तो कार्बन डाइऑक्साइड हम लेते कम हैं और बाहर की तरफ ज़्यादा जाता है। ऑक्सीजन ज़्यादा लेते हैं और बाहर की तरफ कम निकलता है। तो इस तरीके से इनटेक एंड आउट, जो चीज़ें हम लेते हैं ऑक्सीजन अंदर की तरफ लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड बाहर की तरफ निकालते हैं। तो ये इंस्पिरेशन एंड एक्सपिरेशन, अगर हम अब इससे डिवाइड करके देखें कि रेस्पिरेशंस में बेसिकली आपने क्या देखा कि दो तरीके की प्रोसेस हुई। एक तो क्या देखा आपने एक्सपिरेशन और दूसरा इंस्पिरेशन। इन मीन्स अंदर, अंदर हमने क्या लिया, जो गैसेस अंदर गई ऑक्सीजन अंदर लिया, आउट मीन्स बाहर की तरफ, बाहर की तरफ क्या निकली, कार्बन डाइऑक्साइड। इससे रिलेटेड अब इसमें आप देखेंगे तो हमने आपको बताया कि ऑक्सीजन अंदर की तरफ आती है और कार्बन डाइऑक्साइड बाहर की तरफ निकलती है। तो जो ऑक्सीजन अंदर की तरफ बॉडी में आती है तो उसका पैसेज क्या होता है, आपको पैसेज के बारे में, आप, आपकी ऑक्सीजन, आप जो अंदर की तरफ ऑक्सीजन आ रही है, कार्बन डाइऑक्साइड बाहर की तरफ निकल रही है, तो उसके पैसेज के बारे में आपको जानकारी देते हैं कि सबसे पहले जो हम सांस लेते हैं हवा में, जो ऑक्सीजन अंदर की तरफ आती है उसके साथ साथ में वो किस रास्ते से होकर के अंदर आती है, पैसेज अगर हम देखा जाए तो आप सांस कहाँ से लेते हैं, आप सांस अपने नाक से लेते हैं। तो जो नोज़ रीजन ये हमारा होता है, इसमें नॉस्ट्रिल रीजन है, नॉस्ट्रिल से होता हुआ एयर अंदर की तरफ आता है। तो नोज़, नोज़ से रिलेटेड जो नॉस्ट्रिल रीजन है उससे होता हुआ हवा अंदर की तरफ आता है, होते हुए कहाँ पे आएगा, फेरिंग्स रीजन में आता है। फेरिंग्स से होती हुई एयर आपके लैरिंग्स रीजन में आती है और लैरिंग्स के बाद ट्रेकिया। तो वोकल कार्ड के ऊपर की तरफ का जो रीजन होता है उसको अपर Respiratory System कहते हैं। यानी Respiratory System को अगर हम देखें तो पैसेज को हम दो भागों में डिवाइड कर सकते हैं, upper respiratory system and the lower respiratory system. Upper respiratory system में आपका कौन-कौन से पार्ट्स आ गए, नोज़ हो गया, फेरिंग्स हो गया, लैरिंग्स हो गया, एबव द वोकल कॉर्ड, ठीक है। और लोअर Respiratory System की अगर हम बात करें तो लोअर Respiratory System में आपका आ जाएगा trachea, below the vocal cord, it means आपका आ गया ट्रेकिया रीजन, ट्रेकिया से रिलेटेड ब्रोंकियाई, ब्रोंक-, ब्रोंकियोल्स और लास्ट में आपका एल्वियोलाई।
तो एल्वियोलाई रीजन क्या होता है? बेसिकली अगर हम एल्वियोलाई को देखें तो एल्वियोलाई में गैसेस एक्सचेंज होता है। इस तरीके से यहाँ पे गैसियस एक्सचेंज का काम होता है एल्वियोलाई में। तो जो हमारा ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन होता हुआ कहाँ पे आ गया? एल्वियोलाई रीजन में आ जाता है। यहाँ पे क्या होता है? गैसियस एक्सचेंज का काम होता है। अभी हम आपको लेक्चर में बताएंगे कि किस तरीके से गैसियस एक्सचेंज होता है। अगर हम डायग्राम देखें तो डायग्राम में तो हमने आपको बताया कि एयर एंटर करती है नोज़ के थ्रू। तो ये पोर्शंस, ये एक फेस है, फेस में ये बना हुआ है नोज़, तो यहाँ से हवा एंटर करेगी, ये एंटर करके नेजोफेरेंजियल रीजन में आती है, यानी जो एयर होती है नाक से होती हुई फेरिंग्स रीजन में आती है। तो अगर अब यहाँ पे अगर आप देखिए तो नोज़ में अगर देखा जाए तो अंदर की तरफ हेयर्स प्रेजेंट होते हैं। तो उन हेयर्स का क्या काम होता है? वो हेयर्स क्या करते हैं कि जो डस्ट पार्टिकल्स हवा के साथ हमारी बॉडी के अंदर आता है उसको एलिमिनेट करने का काम करते हैं। वो डस्ट पार्टिकल्स उस पॉल्यूटेंट्स को वहीं पे रोक लेते हैं और यहाँ से वो बाहर हो जाते हैं, नहीं तो वो फिर क्या होगा, पॉल्यूटेंट्स हमारे लंग्स तक चले जाएंगे। तो यहाँ से नोज से एयर होती हुई आ जाती है आपकी फेरिंग्स रीजन में। फेरिंग्स रीजन को यहाँ पे देखिए तीन पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। एक तो जो नोज़ रीजन से रिलेटेड है, जो नोज़ रीजन से जुड़ा हुआ फेरिंग्स का रीजन होता है उसे नेसोफेरिंग्स कहा जाता है, और दूसरा जो माउथ रीजन से जुड़ा हुआ फेरिंग्स है उसको ओरोफेरिंग्स कहते हैं, और तीसरा जो लैरिंग्स रीजन, फेरिंजियल रीजन से जो जुड़ा हुआ होता है उसे लैरिंजोफेरिंग्स कहते हैं। तो फेरिंग्स का डिवीजन तीन पार्ट्स में हो गया, नेसोफेरिंग्स, ओरोफेरिंग्स एंड लैरिंजोफेरिंग्स। इसके बाद का पार्ट देखें, अब एयर इंटर की नोज से होती हुई फेरिंग्स में आई, फेरिंग्स से होती हुई कहाँ पे आएगी, नीचे की तरफ ट्रेकिया रीजन में आ रही है, एबव द वोकल कॉर्ड। अब यहाँ पे अगर हम देखें तो आप क्या देख रहा है, स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है, ग्लॉटिस का स्ट्रक्चर दिख रहा है, और ग्लॉटिस के साथ साथ एपिग्लॉटिस का स्ट्रक्चर दिख रहा है। अब यहाँ पे ये क्या करता है, एपिग्लॉटिस का जो काम होता है वो ढक्कन की तरह से काम करता है। तो जैसे ही एयर एंटर करती है, नोज से होती हुई हवा अंदर की तरफ आती है, एपिग्लॉटिस पूरी तरह से कवर्ड हो जाता है, नीचे की तरफ हो जाता है ढक्कन, और जो एयर होती है वो ट्रेकिया के अंदर एंटर कर जाती है। यही पैसेज होता है अगर हम देखें डाइजेस्टिव सिस्टम में, हमने आपको जैसे डाइजेस्टिव सिस्टम में बताया था कि जैसे फूड एंटर करता है तो जिस समय फूड एंटर करता है उस समय एक्चुअली होता क्या है कि जब फूड एंटर करता है तो जस्ट इसके अपोजिट साइड में एपिग्लॉटिस का काम होता है, अपोजिट साइड में पूरी तरह से इसको कवर्ड कर देता है, यानी ट्रेकिया रीजन को कवर्ड कर देता है। ये कैप नीचे की तरफ आता है, ट्रेकिया रीजन कवर हो जाती है ताकि फूड अपने पैसेज से होता हुआ इसोफेगस स्टमक के अंदर चला जाता है। और अगर हम देखें Respiratory System की बात करें तो Respiratory System में क्या होता है कि डाइजेस्टिव सिस्टम वाले पार्ट्स को यहाँ पे कवर करता है और जो एयर होती है वो ट्रेकियल रीजन में आ जाती है। जैसे कभी-कभी आपने देखा होगा कि जब नल से आप हाथ लगा करके पानी पियो तो आप उस समय क्या करते हैं, सांस रोक करके पानी पीते हैं। तो यही कारण होता है सांस रोक करके पानी पीने का कि ऐसा ना हो कि जो हम पानी अंदर की तरफ जा रहा है बॉडी में वो हमारे ट्रेकियल रीजन में आ जाए। कभी-कभी ऐसा भी होता है कि ट्रेकियल रीजन में आ जाता है और हमें बहुत तेज़ से ऐसा लगता है ना कि पानी बाहर की तरफ निकल जाता है। तो एक तो ये रीज़न है कि सांस को रोकते हैं। इन केस अगर आप बातें कर रहे हैं, सांस रोक करके आपने वो काम नहीं किया, पानी पीने का काम नहीं किया, यानी ब्रेन से डायरेक्ट आपका कांटेक्ट नहीं रहा। ब्रेन का दिमाग कहीं ब्रेन, ब्रेन में अगर आप कुछ और चीज़ें सोच रहे हैं और सोचते समय कई बार होता है अगर आपने खाना खा लिया और आप सोच कुछ और रहे हैं, कर कुछ और रहे हैं, तो उस समय क्या होता है, खाना बहुत तेज़ सरकता है या ठसके लगते हैं, तो उस समय भी क्या होता है कि जो आपने फूड अंदर की तरफ लिया वो बाहर की तरफ निकल जाता है एज it is. तो इसमें बहुत कुछ काम जो होता है वो ब्रेन से रिलेटेड होता है, वो हम आपको आगे सिस्टम में बताएँगे कि किस तरीके से ब्रेन से रिलेटेड इसका वर्क होता है। तो आपने देखा नोज से होता हुआ जो एयर है वो एंटर कर दी फेरिंग्स रीजन में। फेरिंग्स के तीन पार्ट्स हैं। फेरिंग्स क्या करता है, बेसिकली जो एयर है उसको आगे की तरफ बढ़ाने का काम करता है और फिर इसके बाद नीचे की तरफ ये आपका हो गया ट्रेकिया रीजन। इससे ऊपर की तरफ अपर रेस्पिरेटरी ऑर्गन आप देख रहे हैं तो एपिग्लॉटिस है। एपिग्लॉटिस ये ढक्कन की तरह से काम करता है जो कि फूड को और एयर को किस पैसेज में जाना है, किस मार्ग में जाना है, उसको संभालने का काम करता है। तो ये आपका हो गया रेस्पिरेटरी पैसेज जिसमें लंग्स हो गए, एसोसिएटेड ऑर्गन हो गए, air passage, nasal canal, pharynx, larynx, trachea, bronchi and bronchioles. यहाँ पे इस डायग्राम में सिर्फ आपको एक इंडिविजुअल देखा जाए, आप जैसे अपना मुंह खोल करके देखिए तो पीछे की तरफ ये फेरेंजियल रीजन दिखाई देता है। ये लोअर लिप हो गया और ऊपर अपर लिप टीथ का रीजन है और ये बीच में सेंटर में फेरिंग्स का रीजन दिख। Nasal cavity is the first of respiratory organ. Air enters through nostril which opened into the internal nares, then opened into the pharynx. तो तीन चेंजेस होते हैं नोज के अंदर। एक तो वो क्या करता है, डस्ट पार्टिकल्स को कैच करता है। जो हेयर्स होते हैं नाक के अंदर, जो हेयर्स होते हैं वो डस्ट पार्टिकल्स को कैच करता है, बैक्टीरिया को, डस्ट पार्टिकल्स है, बैक्टीरिया है और भी कोई पॉल्यूटेंट्स है उसको कैच करता है। दूसरा, किस तरह की स्मेल लेनी चाहिए, आप, आप अच्छी स्मेल ले रहे हैं या बुरी स्मेल है, उसका ये सेंस आपको पता चलता है कि किस तरह की स्मेल हमारी बॉडी में अंदर की तरफ जाना चाहिए। The sense organ of the smell being situated inside the nose. The organ of smell help the सेलेक्टिंग द एयर इंस्पायर्ड, किस तरह की एयर हमारी बॉडी के अंदर जानी चाहिए। और तीसरी चीज़ है कि जो प्यूरिफाइड एयर है वो नेसोफेरिंग्स, लैरिंग्स, ट्रेकिया से एंटर होती हुई लंग्स में पहुंचती है और लंग्स से अल्टीमेटली लास्ट में कहाँ पहुंचती है, एल्वियोलाई में। एल्वियोलाई के अंदर क्या होता है, गैसियस एक्सचेंज का काम होता है। तो ये तीन चीज़ें हैं जो कि आप अच्छी तरह से इसको समझ लीजिए। इसके बाद आता है लैरिंग्स का रीजन। अब आप देख रहे हैं, हमने आपको बताया कि आप अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक देख रहे हैं, तो आपने अपने अभी देखा नोज़ का रीजन देखा, फेरिंग्स का रीजन देखा, नोज़ में क्या-क्या फंक्शंस होते हैं ये फंक्शंस देखे। इसके बाद आप आइए लैरिंग्स के रीजन में। तो लैरिंग्स, लैरिंग्स के रीजन में ये ऊपर की तरफ रिमार्क नहीं किया है, ये कहलाता है थायराइड कार्टिलेज। कार्टिलेजिनस स्ट्रक्चर होता है, इसके नीचे ring like structure larynx present होता है। ये, ये लैरिंग्स, लैरिंग्स के नीचे trachea, ring like structure trachea present होता है। तो कार्टिलेजिनस स्ट्रक्चर, कार्टिलेजिनस स्ट्रक्चर के नीचे लैरिंग्स। अगर आपने देखा होगा अपने गले की तरफ जो ये जो लैरिंग्स का पॉइंट होता है, अगर आप ऊपर से हाथ से भी उसको मार करके देखें तो आवाज़ आपकी चेंज होने लगती है, वो इसकी वजह से चेंज होती है। ट्रेकिया, ट्रेकिया ओपन होता है ब्रोंकस में, ये रीजन है ब्रोंकस का। ब्रोंकस छोटे-छोटे पार्ट्स में डिवाइड होता है, छोटे-छोटे पार्ट्स में ब्रांच की तरह से, जैसे पेड़ के ब्रांचेस होती है ना, उस तरीके से ब्रांचेस में डिवाइड होता है, जो कि ब्रोंकियोल्स कहलाता है। और इन ब्रोंकियोल्स में ये छोटे-छोटे से एल्वियोलाई प्रेजेंट होती हैं। ये एल्वियोलाई अब जो एयर एंटर की है ऑक्सीजन, वो होती हुई लैरिंग्स ट्रेकिया से होती हुई ब्रोंकियाई, ब्रोंकस, ब्रोंकियोल्स से होती हुई कहाँ पे आ जाती है, एल्वियोलाई के अंदर। इन एल्वियोलाई स्ट्रक्चर के अंदर ही ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का एक्सचेंज होता है। ये structure below the vocal cord यहाँ से स्टार्ट होते हैं लोअर रेस्पिरेटरी ऑर्गन। जैसे हमने आपको बताया ना अभी कि अपर Respiratory System और लोअर Respiratory System, तो बिलो द वोकल कॉर्ड इसके नीचे से जो आपको अभी हमने बताया कि ट्रेकिया, ब्रोंकस, ब्रोंकियोल्स और एल्वियोलाई, ये रीजन जो होता है ये पूरा रीजन होता है लोअर Respiratory System का। जैसे कि अगर इस तरीके से आप समझ लीजिए कि अपर Respiratory System से जो अगर बीमारी होती है, जैसे हमको सिंपल सर्दी खांसी होता है तो वो क्या होता है, अपर Respiratory System का उसका इफेक्ट होता है। और लेकिन अगर हम लोअर Respiratory System की बात करें तो उसमें लंग्स शामिल होता है। जैसे कि आजकल है ना कोरोना फैला हुआ है, तो कोरोना बेसिकली क्या करता है, लंग्स को इफेक्ट करता है। तो ये किस में आया, लोअर रेस्पिरेटरी ऑर्गन। और भी बहुत सारी बीमारियां हैं जो कि लोअर रेस्पिरेटरी ऑर्गन से रिलेटेड हैं। तो लंग्स के देखें, लोअर Respiratory System में अगर हम लंग्स का स्ट्रक्चर को देखें तो लंग्स क्या होते हैं, पेयर्ड स्ट्रक्चर होता है, दो भागों में डिवाइड होता है, राइट लंग्स और दूसरा होता है लेफ्ट लंग्स। जो राइट लंग्स होता है इसको तीन पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, अपर लोब, Middle lobe and lower lobe, तीन अलग अलग पार्ट्स में डिवाइड होता है। जबकि इससे छोटा साइज़ में अगर आप देखेंगे कि ये थोड़ा सा बड़े साइज़ में है और थोड़ा सा छोटे साइज़ में लेफ्ट लंग्स होता है, क्योंकि इसके सिर्फ दो ही पार्ट्स में डिवाइड किए हैं। ये जो ग्रूव लाइक स्ट्रक्चर बना है ना, ये इसका लोअर लोब हो गया और ऊपर की तरफ अपर लोब हो गया। तो राइट साइड तीन पार्ट में डिवाइड है और लेफ्ट साइड कितने पार्ट में डिवाइड है, दो पार्ट में डिवाइड है। अब दो पार्ट में डिवाइड है, ये यहाँ पे देखिए एक स्पेस भी बना हुआ है। ये स्पेस किस लिए होता है, यहाँ पे हार्ट का स्पेस है, ये हार्ट होता है ना लेफ्ट साइड पे जो हार्ट प्रेजेंट है, तो यहाँ पे जो स्पेस होता है ये हार्ट का स्पेस होता है। और इसके अंदर फिर वही स्ट्रक्चर है जो हमने आपको बताया, ये छोटे छोटे गोल गोल स्ट्रक्चर जो होते हैं एल्वियोलाई के प्रेजेंट होते हैं। ये इसका, ये ब्रोंकियोल्स है, ये ब्रोंकस है। सेंटर में देखिए तो ये ब्रोंकस है, ब्रोंकस से जितनी ब्रांचेस निकली हैं वो ब्रोंकियोल्स है, और ब्रोंकियोल्स में जो गोल गोल स्ट्रक्चर है ये स्ट्रक्चर है एल्वियोलाई का। यहीं पे गैसेस एक्सचेंज होता है। इसके साथ में एसोसिएटेड आर्गन, एसोसिएटेड आर्गन्स में आप आगे अभी हम आपको बताएंगे कि बेसिकली और तो सारे, सारे ऑर्गन्स आपको बता चुके। एक इसमें नीचे की तरफ प्रेजेंट होता है डायफ्राम। बिना डायफ्राम के रेस्पिरेटरी प्रोसेस या रेस्पिरेशंस कंप्लीट नहीं माना जाता। जब तक डायफ्राम का फंक्शन नहीं होगा तब तक रिलैक्स होगा, कॉन्ट्रैक्ट होगा। जब तक डायफ्राम का फंक्शन नहीं होगा तब तक रेस्पिरेशन की प्रोसेस कंप्लीट नहीं होती है। Within the thorax the lungs are enclosed in the pleural cavity. इसमें प्लूरल कैविटी, प्लूरल कैविटी का क्या काम होता है, प्लूरल कैविटी करती है this prevent the friction of the lungs during the breathing movement. तो एक तो आपका हो गया diaphragm, the lungs is bounded by the dome shaped sheet, आगे अभी आपको स्ट्रक्चर में बताएंगे जिसको कि डायफ्राम कहते हैं। और दूसरा स्ट्रक्चर होता है इसमें प्लूरल कैविटी का। प्लूरल कैविटी क्या करती है, this prevent the friction of the lungs during the breathing movement. अब आता है मैकेनिज्म ऑफ the respiration. सांस किस तरीके से लेते हैं, थोड़ा सा देखिए, हमने आपको बताया, शुरू में ही बताया कि एक्सहेलेशन एंड इनहेलेशन, जिसको कि कहते हैं एक्सपिरेशन, और दूसरा होता है इंस्पिरेशंस। इंस्पिरेशंस एक्सपिरेशंस में क्या होता है, हवा बाहर की तरफ जाती है, इन मीन्स अंदर, इनहेलेशंस मीन्स क्या होता है, हवा अंदर की तरफ आती है। ये आपका ट्रेकिया, ब्रोंकाई, ब्रोंकियोल्स वाला पूरा रीजन हो गया जो कि अभी आपको पिछले डायग्राम में बताया। यहाँ पे छोटे-छोटे फिर वही एल्वियोलाई होंगे इसके अंदर स्ट्रक्चर। अब इसमें चेस्ट क्या है, रिलैक्स कंडीशन में है। यहाँ पे जब एक्सहेलेशन हो रहा है, जब हवा बाहर की तरफ आ रही है, तो चेस्ट इसमें क्या है, ये रिलैक्स कंडीशन में है। और ट्वेल्व पेयर इसमें बीच में क्या होता है, ये आपको पता है कि ट्वेल्व पेयर रिब्स प्रेजेंट होती है और रिब्स के बीच बीच में इंटरकोस्टल मसल्स प्रेजेंट होती है जो कि रेस्पिरेशन में बहुत ज़्यादा हेल्प करती है। नीचे की तरफ डायफ्राम, जब रेस्टिंग कंडीशन है तो डायफ्राम किस तरीके से है, डोम शेप डायफ्राम है। और यहाँ पे क्या है, हवा जब अंदर की तरफ आ रही है, अंदर की तरफ आने से इसका जो डायफ्राम है ये कैसे हो गया, फ्लैटेंड हो गया, थोड़ा नीचे की तरफ हो जाएंगे। साइज़ में लंग्स थोड़ा सा बड़े साइज़ के हो जाएंगे और हवा इसमें अंदर की तरफ आएगी। आगे अभी हम आपको बताते हैं। एक चीज़ और इसमें समझ लीजिए कि जो एक्सहेलेशन होता है ये पैसिव प्रोसेस होती है, इसमें एनर्जी की ज़रूरत नहीं होती, जबकि इनहेलेशन में एनर्जी की ज़रूरत होती है और इसको कहते हैं एक्टिव प्रोसेस। जैसे कि इसको पैसिव प्रोसेस एक एग्जांपल आप ऐसे भी समझ सकते हैं कि अगर आपने रबड़ की बॉल ली है तो जितनी एनर्जी लगनी थी वो लग गई बॉल बनने में। अगर रबड़ की बॉल को आप हाथ से दबाएंगे, प्रेस करेंगे, तो फिर से वो अपने आप ओरिजिनल पोजीशन में आ जाएगी। तो ओरिजिनल पोजीशन में आने के लिए उसको किसी तरह की एनर्जी की ज़रूरत नहीं पड़ती। लेकिन यहाँ पे एक्टिव प्रोसेस है तो यहाँ पे क्या होता है, एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है। एनर्जी की ज़रूरत, एनर्जी की ही वजह से जो ये सारे प्रोसेस हो रहे हैं, जब तक एनर्जी नहीं आपका लगेगा तब तक जो है रेस्पिरेटरी मूवमेंट इसमें कंप्लीट नहीं माना जाएगा। जैसे inspiration and expiration, when the chest, chest expand, its volume increases so that the pressure within the chest cavity fall below. ये होता है negative pressure. Atmospheric pressure and air from outside enter the lungs under pressure called the inspirations. इसी तरह से दूसरा है आपका एक्सपिरेशन, जस्ट इसका अपोजिट हो जाएगा, यहाँ पे वॉल्यूम रिड्यूस्ड हो जाएगा, चेस्ट कैविटी क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी, यानी पॉजिटिव प्रेशर लग रहा है। ये होता है एक्सपिरेशंस। डोम शेप्ड स्ट्रक्चर हमने बताया डायफ्राम का, डायफ्राम ऊपर और नीचे होता है। एक बार रिलैक्स कंडीशन में होता है तो डोम शेप्ड स्ट्रक्चर होता है, जब वर्किंग कंडीशन में होता है तो उस समय क्या होता है कि जैसे जैसे प्रेशर अंदर की तरफ लंग्स में आता है, डायफ्राम नीचे की तरफ आते हैं। तो डायफ्राम का मेन रोल होता है, यानी सेवेंटी परसेंट, uh, रेस्पिरेशंस की जो प्रोसेस है वो कवर करता है डायफ्राम, और थर्टी परसेंट, uh, रेस्पिरेशन की प्रोसेस इसमें कवर करती है, यानी मैकेनिज्म ऑफ रेस्पिरेशन में थर्टी परसेंट, uh, प्रोसेस इंटरकोस्टल मसल्स इसमें थर्टी परसेंट, uh, रेस्पिरेशन की प्रोसेस को कंप्लीट करती है। Next, maintenance of temperature and pH balance. In the expired air, large quantity of heat is lost. The expired air is warmer than the inspired air. ये चीज़ तो आपको पता है कि आप जो सांस लेते हैं, गर्म हवा लेते हैं कि ठंडी हवा लेते हैं। ठंडी हवा अंदर की तरफ जाती है और सांस जब छोड़ते हैं तो गर्म हवा बाहर की तरफ निकलती है। The respiration play an important role in the maintenance of the pH of blood at the normal level. ये अभी आपको लेक्चर टू में बताएंगे, दूसरा लेक्चर जो रेस्पिरेशंस का होगा इसको डिटेल में आपको बताएंगे।
अब देखिए हीमोग्लोबिन का स्ट्रक्चर। तो ये जो पार्ट हो गया, जैसे हमने, अ, रेस्पिरेशंस को दो पार्ट में अगर हमने डिवाइड कर दिया, पहले पार्ट में आपने सिर्फ देखा कि नोज़ का क्या स्ट्रक्चर होता है, फेरिंग्स का, लैरिंग्स का, लंग्स का। इसके साथ साथ हम आपको हीमोग्लोबिन का बताएंगे और दूसरे लेक्चर में हम आपको बताएंगे कि किस तरीके से ऑक्सीजन इंटर करती है तो बॉडी के अंदर कैसे उसकी साइकिल चलती है, कार्बन डाइऑक्साइड इंटर करती है तो बॉडी में कैसे साइकिल चलती है। लेकिन ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड इंटर करने के पहले हीमोग्लोबिन का क्या रोल होता है बॉडी के अंदर, तो हीमोग्लोबिन का यहाँ पे केवल स्ट्रक्चर आप समझ लीजिए। हीमोग्लोबिन क्या है? Hemoglobin is largely responsible for the transport of oxygen from lungs to the tissues. Hemoglobin oxygen को लंग्स से लेकर के टिश्यू तक पहुंचाने का काम करते हैं, क्योंकि हीमोग्लोबिन में हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन के साथ जुड़ करके ऑक्सी हीमोग्लोबिन बनाते हैं, ठीक है। और यही ऑक्सी हीमोग्लोबिन लंग्स में से कहाँ तक, अ, ऑक्सीजन को ट्रांसफ़र, अ, करते हैं, टिश्यू तक ट्रांसफ़र करते हैं। ये डिटेल मैकेनिज्म है जो हम अभी आपको बताते हैं दूसरे लेक्चर में। It is also help to the transport of carbon dioxide from tissue to the lungs. तो ऑक्सीजन को लंग्स से टिश्यू तक ट्रांसफ़र करते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड को टिश्यू से लेकर के लंग्स तक ट्रांसफ़र करने का काम हीमोग्लोबिन का होता है। स्ट्रक्चर देखा जाए तो स्ट्रक्चर में haemoglobin is the best known of the oxygen carrying pigments, जिसमें हीम प्रेजेंट होता है, जिस जो कि ऑक्सीजन को कैप्चर करता है, यानी ऑक्सीजन के साथ में जुड़ता है। Haemoglobin is red pigment of the blood. 96% is the specific simple protein known as the globin. Haemoglobin दो शब्द से मिलकर के बना है, एक तो हीम हो गया और दूसरा ग्लोबिन। तो ग्लोबिन पार्ट इसका क्या होता है, प्रोटीन पार्ट्स होता है। Globin is the protein built from the four polypeptide chains. चार पॉलीपेप्टाइड चेन होते हैं जिसमें कि दो अल्फा चेन होते हैं और दो बीटा चेन होते हैं। ये है स्ट्रक्चर, हीम का स्ट्रक्चर है। इसी तरह से फोर हीम ग्रुप जुड़ता है तो एक हीमोग्लोबिन मॉलिक्यूल्स का ये कंप्लीट होता है। ये सिंगल है। Function of the haemoglobin, haemoglobin में अभी हमने आपको बताया ना कि ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी बहुत ज़्यादा होती है, essential for oxygen carrying. It's play important role for the carbon dioxide transport, यानी टिश्यू से लंग्स तक कार्बन डाइऑक्साइड को ट्रांसपोर्ट करने का भी काम करते हैं। तो दो फंक्शन हो गए, लंग्स से टिश्यू तक ऑक्सीजन को पहुंचाना और टिश्यू से लंग्स तक कार्बन डाइऑक्साइड को पहुंचाना। तो दो इसके इंपॉर्टेंट काम हो गए।
दूसरा, ये बफर की तरह से भी काम करते हैं, बफर ऑफ द ब्लड, मतलब किस तरीके से ब्लड को मेंटेन करने का, बॉडी के अंदर ब्लड को मेंटेन करने का, ये भी हम आपको चार्ट से बता देंगे, ग्राफ से समझाएंगे कि बफर सोल्यूशन इसका क्या, बफर लेवल को किस तरीके से मेंटेन करते हैं। यानी एसिड बेस बैलेंस, यानी जब कार्बन डाइऑक्साइड की परसेंटेज बॉडी में बहुत ज़्यादा हो जाती है तो कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर बॉडी तक लाने का काम, एल्वियोलाई तक पहुंचाने का काम किस तरीके से होता है, तो उस कंडीशंस में एज अ ब्लड जो होता है वो बफर काम करता है, जो हम अभी आपको ग्राफ से बताएंगे। Various pigments of the bile, stool, urine etcetera are formed from it. देखिए कुछ इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है जो कि आपको दूसरे लेक्चर में बहुत काम आएंगी। ये डेफिनेशन हमेशा एग्जाम में भी पूछा जाता है। कई बार क्या होता है, रिएक्शंस के साथ में आप लोग रिएक्शन लिख देते हैं, लेकिन रिएक्शंस के साथ में क्या चीज़ें कैसे बनती हैं तो वो उसका नाम हमेशा अपोजिट, जैसे carbamino haemoglobin, oxy haemoglobin. Oxy haemoglobin मतलब ऑक्सीजन का हीमोग्लोबिन के साथ में जुड़ना, ये कहलाता है ऑक्सी हीमोग्लोबिन। कार्बन डाइऑक्साइड का हीमोग्लोबिन के साथ में जुड़ना, ये कहलाता है कार्बामिनो हीमोग्लोबिन। और तीसरा होता है reduced deoxygenated haemoglobin. Deoxygenated haemoglobin क्या है? Haemoglobin from which oxygen has been removed is called is called the deoxygenated haemoglobin and is represented as the H B. तो अभी आपने देखा कि रेस्पिरेशंस की प्रोसेस को हमने यहाँ पे दो पार्ट में यानी दो लेक्चर में डिवाइड किया है, लेक्चर वन, रेस्पिरेशन लेक्चर वन और लेक्चर टू में। तो लेक्चर वन में हमने आपको सिर्फ ये बताया कि एयर हमारी बॉडी के अंदर कैसे इंटर करती है, कैसे ऑक्सीजन आती है, कैसे कार्बन डाइऑक्साइड बॉडी से बाहर जाती है। ऑक्सीजन जब हमारी बॉडी के अंदर इंटर करती है तो कहाँ तक आती है? लंग्स रीजन में आती है। एल्वियोलाई, एल्वियोलाई में यहाँ पे गैसेस एक्सचेंज होता है। एल्वियोलाई से ऑक्सीजन ट्रांसफ़र करती है, यानी लंग्स से होता हुआ ऑक्सीजन कहाँ पे आता है? टिश्यू रीजन में आता है। तो लंग्स से जब टिश्यू में आता है किसके थ्रू आएगा? ब्लड के थ्रू आएगा। हीमोग्लोबिन का भी हमने आपको स्ट्रक्चर बताया। अब ब्लड में, ब्लड में क्या चीज़ें होती है, अब अगर आप देखें एक सिंपल, तो आपको पता होगा कि ब्लड में तीन तरह के स्ट्रक्चर हैं। एक तो हीमोग्लोबिन है, दूसरा यानी आरबीसी है, दूसरा डब्ल्यूबीसी है और तीसरा प्लेटलेट्स है। ऐसा नहीं होता कि केवल हीमोग्लोबिन ही प्रेजेंट होता है। ब्लड में तीन तरह के स्ट्रक्चर प्रेजेंट हुए, तो आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स। तो यहाँ पे ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी आप किसके बारे में पढ़ रहे हो? हीमोग्लोबिन के बारे में। तो हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन के साथ जुड़ता है और जुड़ करके ऑक्सी हीमोग्लोबिन बनाएगा। अब ये ऑक्सीजन कहाँ पे सप्लाई करेगा? टिश्यू लेवल पे आता है। लेकिन एक चीज़ यहाँ पे समझ लीजिए कि ऑक्सीजन टिश्यू लेवल पे डायरेक्टली नहीं आता, क्योंकि यहाँ पे टिश्यू तो ऑक्सीजन लेने के लिए बैठा हुआ है, लेकिन जल्दी ही जल्दी ऑक्सीजन की सप्लाई नहीं करता है, यानी लंग्स से जल्दी ऑक्सीजन की सप्लाई नहीं होती है। टिश्यू के पास में क्या होता है, टिश्यू लेवल पे यहाँ पे आपने पढ़ा होगा पिछली क्लासेस में कि टिश्यू में क्या होता है, यहाँ पे क्रेब साइकिल चलती है, है ना, ग्लाइकोलिसिस क्रेब क्रेब साइकिल हो गई। क्रेब साइकिल से यहाँ पे क्या हुआ, एटीपी का फॉर्मेशन होता है, 38 एटीपी बनते हैं। इसके साथ साथ जो एनर्जी रिलीज़ होती है, तो ये सारा क्या होता है, टिश्यू लेवल पे होता है। तो जो एनर्जी रिलीज़ होती है, क्या यहाँ पे क्या हुआ, कार्बन डाइऑक्साइड निकली, ठीक है। तो टिश्यू के अंदर क्या होता है, कार्बन डाइऑक्साइड का फॉर्मेशन होता है। क्रेब साइकिल से कार्बन डाइऑक्साइड का फॉर्मेशन हुआ। ये कार्बन डाइऑक्साइड फिर जा कर के जुड़ती है हीमोग्लोबिन के पास में, ठीक है। ऑक्सीजन कार्बन डाइऑक्साइड हीमोग्लोबिन से जैसे ही कार्बन डाइऑक्साइड हीमोग्लोबिन से जुड़ती है, दूसरी साइकिल यहाँ पे दूसरा फेज स्टार्ट हो जाता है। कार्बन डाइऑक्साइड डिसोसिएशन कर्व यहाँ से स्टार्ट हो जाएगा और जैसे ही जुड़ेगा इसके साथ साथ में कार्बन डाइऑक्साइड वाटर के साथ रिएक्शन करेगा, पानी के साथ मिल करके एच टू सी ओ थ्री बनाएगा। एच टू सी ओ थ्री से फिर एच आयन अलग निकलेंगे। तो एक तो कार्बन डाइऑक्साइड जुड़ा हीमोग्लोबिन के साथ में, दूसरा एच आयन आकर के हीमोग्लोबिन के साथ में जुड़ते हैं। तो जैसे ही कार्बन डाइऑक्साइड और हाइड्रोजन आकर के जुड़ते हैं हीमोग्लोबिन के साथ, वैसे ही हीमोग्लोबिन से जो ऑक्सीजन जुड़ा हुआ होता है, एक ऑक्सीजन निकल करके टिश्यू में पहुंच जाता है। फिर टिश्यू में इसी तरह से ये साइकिल चलती रहती है। धन्यवाद।